भारतीय फिल्म जगत में कॉपीराइट नियमों को लेकर के एक दिलचस्प विवाद देखने को मिला है, जिसके बाद ये जो पूरा विषय है कॉपीराइट नियमों का जो पूरा टॉपिक है वो एक बार फिर से चर्चा में आ गया है, खासतौर पर फिल्म जगत को लेकर के, क्योंकि जब आप फिल्मों की बात करते हैं तो वहां पर कॉपीराइट का जो टॉपिक है वो बहुत दिलचस्प हो जाता है, क्योंकि फिल्मों पर एक तरह से कॉपीराइट लागू नहीं होता है। कैसे लागू होता है वो हम आगे समझेंगे, लेकिन आज इस वीडियो में हम इसी पूरे विवाद पर जो है बात करने वाले हैं। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS चैनल की इस नई वीडियो में। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को एक बार समझ लिया जाए। तो वीडियो में यहाँ पर सबसे पहले हम इस पूरे विवाद को समझेंगे, विवाद क्या है इस पर बात करेंगे। इसके अलावा फिल्मों का कॉपीराइट कैसे होता है उसके कॉन्टेक्स्ट में समझेंगे और फिर विवाद कैसे यहाँ से जुड़ता है उस पर भी बात करेंगे। फेयर डील एक शब्द यहाँ पर चर्चा में आता है कॉपीराइट के कॉन्टेक्स्ट में, तो Fair Dealing क्या होता है उस पर बात करेंगे। कॉन्ट्रैक्ट की, समझौतों की क्या भूमिका होती है ये जो आपका कॉपीराइट विवाद होते हैं इनमें, और कानूनी सुरक्षा की आवश्यकता किस लिहाज से महसूस की जाती है या फिर यहाँ पर क्या सुझाव जो है वो दिए जा सकते हैं, इन पर भी बात करेंगे। अंत में एक सवाल भी आपके लिए होने वाला है, सवाल प्रीलिम्स का होगा और आप कमेंट बॉक्स में सवाल का जवाब दे सकते हैं। इसके अलावा ये जो पूरा टॉपिक है आपका जीएस पेपर टू से जुड़ा हुआ है और आप इसे नियम और कानून के सेगमेंट से जोड़ करके देख सकते हैं। तो चलिए इसी नोट के साथ वीडियो की शुरुआत की जाए और सबसे पहले यहाँ पर आपके लिए एक सूचना ये है कि अब Drishti IAS का जो मुखर्जी नगर का सेंटर है वो शिफ्ट हो गया है। कहां पर शिफ्ट हुआ है तो शिफ्ट आपको देखने को मिलेगा नोएडा सेक्टर-15 में। तो अगर आपको नए कैंपस में जाना है, नए कैंपस की यात्रा करनी है तो आप नोएडा सेक्टर-15 जा सकते हैं। वहां के मेट्रो स्टेशन से काफी करीब आपको ये नया कैंपस जो है ये देखने को मिल जाएगा। अगर आपको और ज्यादा जानकारी चाहिए तो आप इस नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं, 9311 406 440। चलिए आगे बढ़ा जाए और सबसे पहले हम खबर को समझते हैं। तो खबर आपकी यही है, संक्षेप में हमने बात कर ली है कि सिनेमा जगत के दो बड़े कलाकारों के बीच में आपको कॉपीराइट विवाद देखने को मिला है और इस विवाद ने हमें अवसर दिया है कि हम सिनेमा पर या फिर फिल्मों पर कॉपीराइट किस तरह से लागू होता है उसको एक बार समझ लें। तो ये इसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर आपका बात की जाएगी। अब सबसे पहले हम विवाद को समझ लेते हैं कि आखिर विवाद जो है वो किस बात को लेकर के है। तो ये जो पूरा विवाद है, इस पूरे ये जो पूरा विवाद है, इस पूरे विवाद में आपको मुख्यतः दो कलाकार देखने को मिलेंगे। हम नाम के माध्यम से नहीं बल्कि ए और बी के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। ए जो है वो आपकी मेल एक्टर हैं, जबकि बी जो है वो आपकी फीमेल एक्टर हैं और दोनों ही बहुत फेमस एक्टर हैं। तो आप लगभग जो है दोनों के बारे में जानते होंगे। ये जो पूरा विवाद है 2015 की एक फिल्म थी, फिल्म का नाम था नोमुन रॉडी धान।
साउथ की फिल्म है तो उसको लेकर के विवाद आपको देखने को मिला था। इस विवाद का निर्माण जो है, जो कलाकार ए हैं उनकी कंपनी, कंपनी का नाम है वंडर बार फिल्म्स, इनके द्वारा इस पूरे फिल्म को बनाया गया था, जिसमें जो कलाकार बी हैं वो बतौर अभिनेत्री काम कर रही थी। अब जो कलाकार बी हैं उनकी लाइफ पर, उनके जीवन पर आधारित जो है एक biopic बनाई जा रही है, किसके द्वारा? नेटफ्लिक्स के द्वारा। अब आप जानते हैं कि जब भी biopic बनाई जाती है तो उनकी लाइफ से जुड़े जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रहे हैं उनको फिल्म में शामिल किया जाता है। तो जैसे अब जो कलाकार बी हैं इनकी लाइफ पर biopic बन रही थी, तो ये जो 2015 वाली फिल्म थी, इस फिल्म के कुछ अंश भी जो हैं वो आपका इस biopic में शामिल किए जाने थे। अब ऐसे में जो आपकी कलाकार बी हैं उन्होंने यह दावा किया कि नवंबर 2024 में तकरीबन दो साल पहले उन्होंने जो कलाकार ए हैं उनको एक आप कह सकते हैं उनसे अनुमति मांगी थी, उनको संदेश भेजा था कि क्या वो इस फिल्म के अंशों का इस्तेमाल कर सकती हैं, लेकिन इसको लेकर के उनको कोई भी जवाब नहीं मिला। वैकल्पिक तौर पर जब कोई जवाब नहीं मिला तो अल्टरनेटिवली नेटफ्लिक्स ने फिल्म के निर्माण के दौरान बी द्वारा अपने मोबाइल फोन से जो फिल्माई गई कुछ सीन जो थे उनको फिल्म में इस्तेमाल कर लिया। तो यहाँ चीज यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो जो फिल्म है, नेटफ्लिक्स की जो फिल्म है, जो biopic है, उसमें मेन फिल्म के अंश को इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि मेन फिल्म की शूटिंग के दौरान जो फोन से कुछ शूट हुआ था, जो बिहाइंड द सीन शूट किया गया था, उसको जो है आपका फिल्म में इस्तेमाल किया गया। इसके बाद जो कलाकार ए हैं उन्होंने इस वीडियो क्लिप के उपयोग को लेकर के मुकदमा दायर किया और यहां से ये जो आपका कॉपीराइट का मुकदमा है ये चर्चा में आ गया है। तो ये हमने सबसे पहले पूरे विवाद को समझा, विवाद पर हमने बात की। अब फिल्मों में कॉपीराइट किस तरह से लागू होता है उसको लेकर के अगर आप बात करें, उसको समझने की कोशिश करें तो फिल्में क्या होती हैं। बेसिकली जब आप फिल्मों की बात करते हैं तो फिल्म कोई एक एलिमेंट नहीं होता। आप ये नहीं कह सकते कि ये चीज फिल्म है। फिल्म दरअसल बहुत सारी चीजों से मिलकर बनी होती है, बहुत सारे लोगों की मेहनत से मिलकर के बनी होती है। फिल्म में आपको एक्शन सीक्वेंस देखने को मिलते हैं, फिल्म में आपको डायलॉग देखने को मिलते हैं, फिल्म में आपको स्क्रिप्ट देखने को मिलती है, फिल्म में आपको गाने देखने को मिलते हैं, गानों में अलग चीजें होती हैं। तो फिल्म जो है वो बहुत सारी चीजों को मिला करके बनी होती है और इसीलिए फिल्मों के संदर्भ में ये कहा जाता है कि बेसिकली फिल्म जो है, एक फिल्म विभिन्न कॉपीराइट योग्य घटकों का मिश्रण होती है, यानी कि बहुत सारे अलग-अलग एलिमेंट्स जो हैं जिन पर कॉपीराइट लग सकता है, उन सम, उन तमाम चीजों को मिला करके जो चीज बनती है उसको कहा जाता है फिल्म। तो फिल्म पे आप जो है क्यूमुलेटिवली कॉपीराइट नहीं लगाते हैं, बल्कि फिल्म के जो अलग-अलग घटक हैं उन पर यहाँ पर जो है आपका ओवरऑल कॉपीराइट जो है लगाया जाता है। तो फिल्म का कॉपीराइट आमतौर पर निर्माता के पास होता है, लेकिन सभी तत्व निर्माता के पास नहीं होते, यानी कि जो प्रोड्यूसर है लगभग फिल्म के सारे जो राइट्स हैं वो प्रोड्यूसर के पास होते हैं, लेकिन कुछ ऐसी भी चीजें होती हैं जिनके राइट्स प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर के पास नहीं होते। जैसे कई बार आपको ये देखने को मिलता है कि फिल्म में जो सॉन्ग है, ये सॉन्ग का जो कंपोजिशन है उसका जो राइट है वो आपको हो सकता है प्रोड्यूसर के पास देखने को ना मिले।
हो सकता है फिल्म में जो आपकी स्क्रिप्ट इस्तेमाल की जा रही है उसका जो राइट है वो प्रोड्यूसर के पास मौजूद ना हो। तो कई बार ऐसे देखने को मिलता है कि जो आपके फिल्म के कुछ घटक हैं उनके राइट्स आपका प्रोड्यूसर के पास मौजूद नहीं है। तो ऐसे में सवाल ये उठता है, जो मुख्य प्रश्न है वो इस बात को लेकर के है कि किस काम का कॉपीराइट यहाँ पर उल्लंघन जो है हुआ है। तो जब भी कोई विवाद सामने आता है फिल्मों में कॉपीराइट को लेकर के, तो सबसे पहले सवाल यही पूछा जाता है कि कौन से घटक का उल्लंघन जो है वो यहाँ पर आपको देखने को मिला है और उसका कॉपीराइट अधिकार जो है, उसका जो राइट है वो किस व्यक्ति के पास मौजूद है। तो ये सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो फिर एक सवाल यहाँ पर यह भी आता है कि क्या कॉपीराइट धारक को अपने काम के सभी उपयोग, उपयोगों का पूर्ण नियंत्रण जो है का अधिकार होता है? अब कॉपीराइट का उल्लंघन किस तरह से किया जाता है, निर्धारण कैसे होता है? तो वीडियो क्लिप के मामले में, यानी कि जो रिसेंट मामला हमारे सामने निकल करके आया है सिनेमा जगत का, उसमें आप ये कह सकते हैं कि मूल फिल्म का कोई भी हिस्सा जो है पुनः इस्तेमाल नहीं किया गया। हमने बात की कि जो मेन फिल्म है उसका कोई हिस्सा यूज नहीं किया गया, बल्कि यहाँ पर आपका बैक स्टेज जो रिकॉर्डिंग हुई है, बिहाइंड द सीन जो रिकॉर्डिंग हुई है, उसका यहाँ पर बेसिकली आपका जो है इस्तेमाल हुआ है। तो बीटीएस जो फुटेज है उसका कॉपीराइट फिल्म से अलग होता है। तो यही आर्टिकल बताता है कि फिल्म जो है वो एक अलग चीज है और बिहाइंड द सीन जो शूट हुआ है वो आपका अलग चीज है। तो यहाँ पर जो ए है वो आपका फिल्म के कॉपीराइट का दावा नहीं कर सकते हैं, ऐसा आर्टिकल में बताया गया। इसके अलावा संगीत और अन्य घटक भी यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। बीटीएस फुटेज में संगीत जैसे अन्य घटकों की भी कॉपीराइट के संदर्भ में जांच की जा सकती है। हालांकि उनका ये कहना है कि वैसे तो आपका ये जो, आपकी जो फिल्म है और फिल्म के माध्यम से जो बीटीएस शूट हुआ है, बिहाइंड द सीन शूट हुआ है, ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं। लेकिन अगर बिहाइंड द सीन में कोई सॉन्ग मौजूद है, कोई गाना है, तो उसकी अलग से यहाँ पर जांच जो है की जा सकती है, क्योंकि उसका कॉपीराइट जो है वो किसी और के पास मौजूद होता है। अब जब कॉपीराइट नियमों की बात आती है तो यहाँ पर एक शब्द और जो है चर्चा में आता है, एक शब्द और बार-बार आपको देखने को मिलेगा, और वो है Fair Dealing. क्या Fair Dealing का आपका कॉन्सेप्ट। तो Fair Dealing का कॉन्सेप्ट जो है वो आपको कॉपीराइट अधिनियम 1957 के सेक्शन 52 सब क्लॉज 1 ए में देखने को मिलेगा, जहां पर Fair Dealing का सिद्धांत जो है दिया गया है। Fair Dealing मतलब कॉपीराइट सामग्री के कुछ उपयोग की अनुमति देता है यदि वो फेयर है, यानी कि अगर आप सही ढंग से इस्तेमाल करते हैं तो आपको कॉपीराइट कंटेंट का उपयोग करने की अनुमति दी जा सकती है। जैसे अगर आप, आप यूट्यूब की बात करें तो यूट्यूब पर कई लोग आपको देखने को मिलेंगे जो कि फिल्म को रिव्यू करते हैं। आप फिल्म को जब आप रिव्यू करते हैं तो उसका सही इस्तेमाल कर रहे हैं आप, आप जो है आप फिल्म के अच्छे और बुरे पक्ष के बारे में लोगों को जागरूक कर रहे हैं। तो ऐसे में इसको फेयर इस्तेमाल के तौर पर देखा जा सकता है, fair use के तौर पर देखा जा सकता है। तो अब ये डिसाइड कौन करता है कि कंटेंट जो है fair use किया गया है या फिर नहीं हुआ है? तो कोर्ट ये निर्धारित करता है कि बेसिकली जो आपका उपयोग है वो फेयर है या फिर नहीं है। इस आधार पर उपयोग किया कि कितना यहाँ पर उपयोग किया गया है और उसका संदर्भ क्या रहा है। अब यहाँ पर अगर रिसेंट मामले में आप बात करें तो रिसेंट मामले में biopic के लिए इस्तेमाल किया गया है। अब अगर आप किसी कंटेंट को biopic के लिए इस्तेमाल करते हैं तो आप अब, अब biopic क्या होती है? biopic आपकी लाइफ को दर्शाती है।
अब लेकिन आप अपनी लाइफ का कुछ हिस्सा अगर निकाल देते हैं तो आपकी लाइफ के मायने जो है वो खत्म हो सकते हैं। इसीलिए biopic में इंपॉर्टेंट होता है कि आप लाइफ के सभी हिस्सों को दर्शाएं और इसीलिए जो बिहाइंड द सीन का जो पूरा वीडियो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो संदर्भ यहाँ पर हमें समझने की जरूरत है। तो Fair Dealing के कॉन्सेप्ट को हमने समझा। इसके अलावा कॉन्ट्रैक्ट्स की क्या भूमिका रहती है उस पर अगर आप बात करें तो जो फिल्म के निर्माता होते हैं, प्रोड्यूसर्स जो हैं, वो कलाकारों के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं ताकि वो बैक स्टेज सामग्री के उपयोग को नियंत्रित कर सकें। लेकिन हालांकि निर्माता को यह प्रमाणित करना होगा कि उसके पास ऐसे कॉन्ट्रैक्ट मौजूद है जो कलाकारों को बिहाइंड द फुटेज साझा करने या उपयोग करने से रोकता है। यानी कि अगर जैसे इसके प्रावधान तो मौजूद हैं, इसका नियम तो यहाँ पर है कि अगर आप चाहते हैं, यदि कोई प्रोड्यूसर है वो चाहता है कि उसका जो कलाकार है वो बिहाइंड द सीन को भी शूट ना करे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जैसे आप कोई किसी बड़े कलाकार के साथ फिल्म बना रहे हैं, मान लीजिए आप जो है अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, इस तरह के जो कलाकार हैं इनके साथ फिल्म बना रहे हैं और आप फिल्म का लुक क्या है, मतलब मान लीजिए आप शाहरुख खान के साथ कोई फिल्म बनाते हैं और शाहरुख खान दिख कैसे रहे हैं उस फिल्म में, इसको लेकर के लोगों के बीच में आप क्यूरियोसिटी जगाना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, आप अपने जो अपना जो क्रू है उसके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और उसको ये बोलेंगे कि यहाँ से कोई भी फोटो जो है वो बाहर नहीं जानी चाहिए, ताकि किसी को भी पता न लग सके कि यहाँ पर जो कलाकार है वो किस तरह का दिखता है फिल्म में, ताकि बाद में लोग उसको देखने आए। तो इसकी ये कॉन्ट्रैक्ट तो किया जा सकता है, ये समझौता तो किया जा सकता है, लेकिन ये साबित करना कि ऐसा समझौता मौजूद था, ये आपका निर्माता की जिम्मेदारी होती है। और कोर्ट को ये सुनिश्चित करना होगा कि ऐसे कॉन्ट्रैक्ट जो हैं वो कानूनी रूप से वैध हैं और उनका पालन जो है किया जा रहा है। तो ये कॉन्ट्रैक्ट आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन मौजूदा मामले में अब ये देखना पड़ेगा कि यहाँ पर प्रोड्यूसर ने यानी कि व्यक्ति ए ने, कलाकार ए ने बी के साथ ही कॉन्ट्रैक्ट किया था या नहीं किया था, ये एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर सवाल हो जाता है। अब अंत में क्या किया जा सकता है या किस तरह के कानूनी उपायों की जरूरत है, तो आप कह सकते हैं कि कोर्ट को कॉपीराइट के दुरुपयोग पर कड़ी कार्यवाही करने की जरूरत है, विशेष रूप से तब जब इसे व्यक्तियों को चुप कराने या फिर कंटेंट को दबाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तो कई लोग यहाँ पर ये आरोप लगा रहे हैं कि बेसिकली ये जो पूरा मामला है, ये पूरा मामला यहाँ पर कॉपीराइट के नियमों का दुरुपयोग दर्शाता है। कॉपीराइट उल्लंघन के लिए आपराधिक दंड का प्रावधान भारत में मौजूद है, अतः यह सुनिश्चित करना आवश्यक है कि इसका गलत उपयोग ना हो सके। चलिए अब अंत में एक सवाल आपके लिए मौजूद है, सवाल आपका इसी टॉपिक से जुड़ा हुआ है। सवाल में आपसे पूछा गया है कि Fair Dealing की अवधारणा निम्नलिखित में से किस कानून के तहत दी गई है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए भारतीय संविधान, ऑप्शन बी भारतीय दंड संहिता, ऑप्शन सी कॉपीराइट अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन और ऑप्शन डी सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम साल दो हज़ार। तो इसका सही जवाब क्या होगा वो आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताना है। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी, तो आप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।